हेलो फ्रेंट्स एंड वेल्कम बेक चैनल स्मार्टेश क्लब शुरूरात करेंगे इंडिया विक्स के साथ में जो आज 23.46 पे काम कता हूँ नजर आ रहा है लगवग लगवग 3.50% का इंक्रीज देखने को मिल रहा है जो आज की क्लोजिंग हुई है यह 9th मार्च के बाद की सबसे उची क्लोजिंग है आज के दिद में इंडिया विक्स भी बढ़ते हुए नजर आया और बैंक निफ्टी भी बढ़ते हुए नजर आया तो सब के अपने अपने रीजन है इंडिया विक्स के अंदर में मुझे जो लग रहा है क्यों बढ़त हुए है डेफिनेटली वोलाडायल सेशन होने के चांसेज इसके लिए बढ़रा है और यह अन्दर में कहिना करे रिजल्ट की बात होने वाली है चुनावा खत्म होने वाला है उसके चलते रहे थोड़ी देखने को मिला था मैं बात कर रहा हूं कि कुछ कंट्रीज ने help करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया हुआ है जिसके चलते हुआ ऐसा माना जा रहा है कि इस weekend तक control हो जाएगा numbers बढ़ने थोड़े से कम हो जाएंगे जिसके चलते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी आज हरे रंग में close होता हुआ नजर आया हुआ है निफ्टी 147 पॉइंट अब बैंक निफ्टी लगब लगब 550 पॉइंट अब close होने में successful रहा है निफ्टी फूचर के बारे में बात करें तो flat है almost equal काम कर रहा है और बैंक निफ्टी थोड़े से premium में काम करते हुए नजर आया हुआ है अगर डेटा की बात करें तो FII का long position आज बढ़ते हुए नजर आए जो कि 68.33% पर है बढ़ा कितने से 4.29% से इससे बढ़ते हुए नजर आया है और यह जो डेटा है आज के दिन में यह डेटा मैं positive मानूंगा क्यों positive ले रहा हुए उसके पीछे मैं आपको reason बता देता हूँ क्योंकि जो data आया है वो data quality के हिसाब से काफी अच्छा है क्यों बोलता हुए quality के हिसाब से काफी अच्छा है first of all जितनी long position आज के दिन में FII की तरब से देखने को मिली हुई है यह पूरे महीन यानि last 30 दिन के अंदर में second best figure है second चीज मैं 68.33% की बात नहीं कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ net numbers की number of lots की बात कर रहा हूँ मैं दूसरी चीज यह जो increase हुई है यह सिर्फ और सिर्फ आपका long build-up की वज़े से नहीं हुआ है in fact आपको short covering भी देखने को मिली हुई है जो कि इतने दिनों बाद में FII की आज के दिन में put writing call writing की लगब लगब धाई से तीन गुना ज्यादा हुई है यानि put writing कब की जाती है जो आपको ऐसा लगता है कि market particular level तोड़ेगा नहीं नीची की तरफ नहीं जाएगा या तो sideways movement करेगा so put writing ज्यादा हुई है long build-up देखने को मिल रहा है short covering हुई है इन सब के चलते हुए जो data हमें देखने को मिल रहा है इसकी quality अच्छी है because of that मैं आज के data को जो FII की long position है मैं इसे positive समझ के चल रहा हूँ दूसरा बहतरीन data जो आया है वो index future के अंदर में 1218 करोण की buying का आया हुआ है positive है इसी के साथ में stock future में पिछले 3 दिनों से continuously 4 digit के अंदर में buying द नजर आया है so overall अगर आप देखें तो derivative के अंदर में सिर्फ और से लगबग लगबग 2430 करोण के आसपास की आपको खरीदारी देखने को मिलेगी 2430 एक और यहां पर चीज जो बतानी है 20th April का जो data है this is not minus 307 this is plus 307 एक हमारे वीवर ने इसे comment करके mention किया था तो thank you very much for you know for the correction now आज की data के उपर में आ जाए तो आज का data relatively positively positive नजर आ रहा है so derivative data भी आपको यहां से positive indication दे रहा है cash के अंदर में थोड़ा सा surprisingly negative figure है और यह FII की तरफ से negative figure देखने को मिल रहा है which is 1112 करोण की बिक्वाली जबकि DII का support अभी भी बरकरा रहा है 1022 करोण की खरीदारी so DII अगर समझे कोशिश करें तो DII positive indication दे रहे हैं नीचे के लेबल से खरीदारी दिखा रहे हैं और कहीं ना कहीं जो एक support चाहिए रहा है कि market का fall बहुत तेज ना हो वो support होते हुए भी नजर आ रहा है DII की तरफ से जिसके चलते हुए हम मीचे के support लेबल को संभाल रहे है FII की numbers देखें FII पिछले कुछ दिनों से continuously cash के अंदर में बिक्वाली कर रहा है जो थोड़ा बहुत mood मोहल खराब हो रहा है और उपर के label पर नई टिकने का reason एक ये भी आप समझ के चलिए तो FII की तरफ से overall बिक्वाली हुई है अगर पुरे अप्रिल मंत की बारे में बात के तो अप्रिल मंत में FII का डेटा है वो negative है वो minus में है तो definitely ये बहुत बड़ा concern बन रहा है overall जो बिक्वाली हुई है 1112 करोन की बिक्वाली हुई है cash के अंदर में और stock feature के अंदर में 1210 क करोन की खरिदारी तो stock के अंदर में पैसा लगा के ही गया है 80 करोन positive भी दिख रहा है negative नहीं गया तो FII का data भी फिलाल positive मान के चलेंगे neutral से positive मान के चलेंगे मैं सर्फ इस figure को नहीं consider कर रहा हूं मैं जो derivative के अंदर में stock करोन ने investment किया उसे भी मैं इंडिया इसे भी consider करके च इस तरह का mood-mohal change होता हुए नजर आया यह बहुत बड़ा question रहेगा कि क्या इस बार FII के चलते हुए put call ratio आपको कल के दिन में 1.50 के उपर दिखता है क्या और दिखाई देने से अच्छा टिकता है क्या यह बहुत बड़ा question है so तूरे data को के समझने की कोशिश करें लगब लगबग 3.5% का gain जो देखने को में आप Wix के अंदर में यह थोड़ा सा concern बढ़ा रहा है options buyers के लिए क्योंकि अगर आप option buyer है तो premium ज्यादा महेंगी होते हुए नजर आएगी तो आपको मौके मिलने कम हो जाएंगे तो एक वो थोड़ा सा concern बढ़ाते हुए नजर आ जो volatilization होने के संकेत दे रहा है इसके अनावा अगर आप derivative data देखे तो इसके अंदर में FII की तरफ से positive indication ही आ रहा है और DIA की तरफ से positive indication continue है put call ratio के बारे में बात करें 1.38 के आसवास में है कहीं ना कहीं ऊपर के label के आसवास निफ्टी पहुझ गया है 14485 के आसवास में जहां से पहले profit booking देखने को मिला था तो उन important labels के उपर हम sustain करते हैं कि नहीं करते हैं यह important होगा और उसी तरह से आपका nifty put call ratio 1.50 1.60 के आसवास जाता है कि नहीं यह एक दो दिन में हमें समझ में आएगा तो यहां से neutral view लेके चल रहे हैं कल मार्केट शुरू होने के लिए FII-DII के तरब से positive indication आते हुए नजर आ रहा है हमने क्या trade initiate किया था निफ्टी में 14,500 का call ने buy किया हुआ था this is buy basically 130-135 के आसवास में initiate किया गया था and 160 का target लिया था वो जो target hit होते हुए नजर आया हुआ है लगबग-लगबग 18.52% का यहां पे profit बुक होता हुआ नजर आया है so overall अभी तक जो भी trade share किया है 74.63% से success ratio आप देखने को मिल रहा है अगर आप हमारे platinum members है तो definitely आपको यह calls आइदर आपके mobile के whatsapp पे मिल रहा होगा या तो youtube के community tap पे मिल रहा होगा और अगर नहीं मिल रहा है तो आप 8291-80296 में contact कर सकते है message भेज सकते है या तो whatsapp कर सकते है ताकि मेरी team आपको यह सारे trades live market में आपके mobile पे deliver करने में help कर सके चले आगे बढ़ते हैं समझने की कोशिश करते है कि आज के बेहतरी session के बाद में nifty and bank nifty ने चार्ट के उपर में किस तरह का candle बनाया हुआ है और यह जो high levels बना रहे है क्या यह high levels किसी तरह का profit booking indicate कर रहे है या rally continue हो सकती है चार्ट के उपर यह है सचिन को करेजा इन्हें डोस को टच करना मुश्किल लगता है पर अब स्टॉक्स पे इंवेस्टिंग इन स्टॉक्स वेल्कम बैक और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बैंक निफ्टि के बारे में निफ्टि का वियो अलड़ी शेयर किया है उपर काड पे क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं बैंक निफ्टि आज रेंज चेंज करते हुए नजर आए शिफ्ट इन रेंज होते हुए नजर आए बैंक निफ्टि के अंदर में और यह रेंज क्या थी अब जब भी हम 32,200 के आसवास में जा रहे थे वहां पर प्रेशर क्रीट हो रहा था और वहां से सेलिंग देखने को मिल रहे थी आज के दिन में हमने जो क्लोजिंग दी वह भी 32,200 के ऊपर हुई है जो ओपनिंग थी वह भी 32,200 के ऊपर हुई है तो पॉजिटिव है थोड़ा अगर रेंज की बात करें तो लगब लगब 460 पॉइंट के रेंज में दिन भर काम क्या हुआ है एक निगेटिव पॉइंट यह है कि जहां पर ओपनिंग होई थी हूँ उसके नीचे हमने क्लोजिंग दी वही है और पिछले आखरी एक गंड 32,200 के आसपास में अगर 32,200 तोड़ता है तो फिर आद में टागेट 31,700 31,500 फिर से बनते हुए नजर आ सकते हैं सिर्फ छोड़ी से कंडिशन 32,200 अगर तोड़ा तो एटलिस्ट हाफ एन आवर इसके नीचे काम करना चाहिए क्यों क्योंकि फिर ट्रेंड आपका कंफर्म हो वो रेंज वापस से शिप्ट होते हुए नीचे आ सकती है फिर उस टाइम पे तरफ 32,644 के आसपास में काम करते हुए आज इस दिन पर नजर आया हुए है अब फिलाल के डाइम पर अगर लॉंग करना है तो बैंक जिफटी अच्छा देख रहा है शॉट करने के इसाफ से लॉंग करने के रहे साब से अच्छा है इस मूब में काफी कुछ कांट्रिबिशन जो है ऐसी से बैंक की बढ़िया रिजल्ट के वजए से ऐसे बैंक की तरफ से आता हुआ भी नजर आया हुआ है तो उपर की तरफ से कौन से रेंज इंपोर्टन है वह अभी डिसकस आया है तो बाइ कर लेना चाहिए अच्छा बाइ करना चाहिए अच्छा बाइंद उसे स्ट्रॉंग ली बाइ करना चाहिए और आपका स्टॉप लॉस भी बहुत ज्यादा डीप नहीं होगा 31,400, 31,390,380 के आसपास का ही होगा बाइ करना चाहिए टागे 31,700, 32,200 के आसप बना चाहिए गैप आप ओपनिंग के अंदर में ओ जस्ट गिमें मिनिट आओके एट्स करेक ना तो शॉट करने के लिए जो लेबल सी उस कर सकते हैं ऊपर की तरफ में 33,200 थोड़ा सा इंपॉसिबल है अभी फिलाल एक दिन के हिसाफ सा इसा नहीं बूला जा सकता है लेकि 32,720 के आसपास का stop loss लगाना मत भूलिएगा 32,600 के आसपास short stop loss 32,720 के आसपास में and target नीचे के तरफ 32,200 बनता हुए नजर आएगा दोनों तरफ के लिबल के बारे में डिसकस कर लिया है डेली चार्ट के बारे में बात करें यह पर्टिकुलर कैंडल अगर आप देखोगे तो इसमें एक पॉजिटिव यह हायर आई हायर लो बैटन मनता हुए नजर आया है गैप जो ओपनिंग हुई थी तो सस्तेन होती और रेंज उपर की तरफ शिप्ट होता हुए नजर आ रहा है लेकिन कैंडल अपने आप में प्रॉफिट बुकिंग दिखा रही है जो यह इंडिकेट कर रहा है कि अभी भी ट्रेडर्स के अंदर कॉन्फिटेंस नहीं है कि बैंक रिफ्टी 32,200 के ऊपर 32,500 के ऊपर सटल ह नजर आएगा और अगर ऐसा होता है एक क्लोजिंग चीए 32,600 के ऊपर की अगर 32,600 के ऊपर की क्लोजिंग मिलती है तो 600 पॉइंट के रैली देखने को मिल सकती है और अगर 32,600 के बाद पास जाते है और वहां से फिर से नीचे की तरफ आता हुए नजर आता है तो आपको फ इंडिकेट कर रहा है तो कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी निफ्टी के मुकाबले ज्यादा वोलाटाइल होने की चांसे भी है तो देखने को आपको मिलेगा ऑप्शन चेंट के ऊपर चलते है और जैसा मैंने निफ्टी में बता है एफ फोड़ा सा फरक आज आपको देखने को मिलेगा ऑप्शन चेंट के अंदर में निफ्टी बैंक निफ्टी के क्या फरक देखने को मिल रहा है कि आज ग्रे और वाइध कलर जो है वो आउट अप दो मनी में होने की जिएगा पुट एंड कॉल के लिए देखे जा रहे है हमारा at the money का होगा, closing हो यह 32,200 के आज पास में, 32,267 के आज पास, 32,300 at the money लेंगे और वहां से फर discussion चलो करते हैं आज में mark it first, 32,300 के हम बात कर रहे हैं और वहां पर बहुत जादा आपको data देखने को नहीं मिल रहा है कि यह 500 वाला multiple नहीं है सो शुरुआत करेंगे 32,500 से call option में, अब देखे 28,824 lot का open interest देखने हो मिल रहा है 33,000 पे 44,877 lot का open interest देखने हो मिल रहा है और उसके नीचे जाएंगे 33,500 पे 36,375 lot का open interest देखने हो मिल रहा है यह तीनों के अंदर में सबसे जादा highest open interest जो है 33,000 के उपर में है यानि कही ना कही वो अभी भी problem create करेगा उपर जाते समय आपको एक बार थोड़ा तकलीफ हो सकते है उस label के आस्वास में जो दिन के दौरान बढ़ियां चीज बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिली वो आपको unwinding की बात कर रहा हूं है अच्छी खासी unwinding होई है लेकिन अभी भी 29,000 लोट का open interest बना हुआ है जो कि 32,500 से ज्यादा है अगर आप 32,500-600 के उपर काम करना चालो करते हैं तो एक short covering की rally आपको 33,000 तक ले जा सकती है लेकिन 32,000 तूटेगा या नहीं तूटेगा लाइब मार्केट के अंदर में option chain पे नजर रखेगा तो समझ में आएगा अपार्ट फॉर्म अगर पूट साइट की बात कर तो पूट साइट के अंदर में बनिया राइटिंग देखने को मिल रही है अगर यह रेंज देखे तो कही ना कहीं बड़ी रेंज 31,000 से 33,000 के बीच के नजर आती है और छोटी रेंज के बादे में बात करें तो चार्ट के अपर में हमने भी डिसकस किया अगर पसंद आ तो वीडियो को जरूर लाइक करेंगा दोस्तों के साथ में शेयर करेंगा अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और साथ में आप प्लैटनम मिंबर्शिप का भी बेनिफिट ले रहे होगे होप आने वाला वीक आने वाली एक्सपारी आपके लिए जोड़दार हो और आप खुब सारा पैसा कमाएं गुड नाइट